नमस्कार वंदे मात्रम मैं हूं शामगीरी आप देख रहे हैं हमारा चैनल मुद्दा भारत का याने मुद्दा आपका मुद्दा है लौरेंस भिष्णोई का जिया लौरेंस भिष्णोई का इसमें चछ्चा में चल रहा है क्योंकि उन्होंने जो है एन्च्पी के नेता महर बाव सिद्धिकी का सीधा सीधा कतल करवा दिया है और इसको लेकर पुरे महाराश में रोश है महाराश में रोश कह सकते हैं कि पूरे देश में रोए कुछ लोग कुछ भी है और उनका कहना यह है कि लारेंश विश्णोई जो है एक हिंदुत का बड़ा उठाने वाला आने वाले समय में और वो कहीं ने कहीं जो है ब्रैंड बन रहा है इसे हमारे आनन दिये साब कुछ ल ताकि यह हिंदुत का आगे बड़ा नाम आने वाला है हिंदुत के लिए तो लोगों ने कामी प्रत्रग्या दी थी और लोगों अच्छे कमेंट्स किये थे कि ऐसा कुछ होना चाहिए और किसी का सानुदी जो है बाबा सिद्धी के साथ नहीं था और सबसे बड़ी बात है कि वो बॉलिवुड के उपर और ज़्याजा चिट रहे हैं लोग कि बॉलिवुड का ही मसीहा था और उसको जैसी करने वह इसी भरनी बहुत से लोग ने इसे से अलाला कमेंट किये तो क्या लगता है सर यह जो लारेंज बिश्टुई इससे तो पड़ी दा होगा जेल में दो पर करेंगे ख़ोगा शुकेश्ट तो क्या लगता है कि और और कुछ है बड़ा कुछ करने की कि करएगा ख़ोगा कर अपने जो बून वो मुझे सही लगा आपने बोला कोई वो सलमान को कभी मारेगा नहीं क्योंकि जैसे सलमान खत्म हो गया तो वैसा ही हो जाएगा कि भी श्रीराम मंदिर बन गया तो उसकी बात निवे लेक्शन में नहीं चलती है या ब्रैंडिंग में नहीं चलती है मगर मुझा यसा लगता है कि मारना बहुत आसान है सर किसी को भी मारना और सरकार कुछ नहीं कर सकते अभी हो मिनिस्टर इनका रिसेगनेशन अभी इनको वाई सेकूर्टी था बाबा को इस समय तीन पुलिस में से एक ही पुलिस था सर रहते नहीं में ऐसा आदमी रिलाक्स हो जाता है सर एक जमान में मेरे को शंपरा चाउन थे तो मेरे को जहर प्लस सेकूरिटी थे पूरा आगे पीछे गारिया लेके गुंगता था शंकरों के जमाना में पर उससे कुछ होता नहीं सर वो गूलिया आएगा मार देगा एक श सलमान खान, शारुक खान और अमिर खान ये तीनों देश के सबसे ज़्यादा लोकप्रिय अभीनेता है और उनको राज ठाकरे में बोला था कि ये खानावर है मतलब ये खान नाम के जो लोग है उनका ही राज चलता है वही वो डिसाइड करते प्रोडिसर, डिरेक्टर इस जो नदीन था, उसने तो इसको मार डाला था, गुर्शन को मार की, तो ये मारने की पर्मपरा फिल्म वाले बहुत मर गये, अपने रिती कोशन की पिता राकेश रोशन कर भी हमला हुआ था, वो क्या मुसल्मान ने बहुत सारे फिल्म वालों के उपर खंड़नी के लिए, लग रहा है कि जो हिंदू मुसल्मान संगर्श था, वो अभी जल्द ही बॉलीवूड में आ जाएगा और ऐसे आवन हिंदू संगटनाओं के ओर से आ सकते हैं, कि वह सलमान खान का बहिशकार करो, अमिर खान का बहिशकार करो, तुमारे शारुक का बहिशकार करो, जितने से कला के ख्षेतर में आज तक ये जंग नहीं थी धिलिप कुमार को हमने धिलिप कुमार ही समझ जया यूसुप खान कभी नहीं समझ जया है लेकिन बहुत सारे एक्टर एक्टरस है कि जिनके नाम हिंदू है वो मुस्लीम है मगर हमको मालूम होते वह भी सुलोचा महारशे की जो महमता वाथ्षेले मूर्थी सुलोचाना करके थी वो हिंदू नहीं थी फिर भी वो हिंदू का पूरा आउतार थी माथ्षेले मूर्थी ऐसे बहुत है मगर अभी ये युद्ध जो मंदीर और मशीर तक सिमित था वो भी बॉलिवूड में जाएगा ऐसा मेरे को लगता है और अभी सल्मान के देखो नवल टाटा के निधन पर जिनोर शूप मनाया रतन टाटा तो सल्मान के लिए उपनलीश रधन जिलिले ने कोई फिल्म वाले नहीं आये ज़्यादा बाबा सी दिखीगी आप तो सल्मान को ये लुड़का दी ने बाबा सी दिखीगी क्या है जो सल्मान का साथ लेना मतल厭 आगला विशलों का टांजित वो हो जाएंगा सवाल्स getting अनूकोड़का मगर सरकार तो मदद कर रही है कि अभी इसको मार सकता है तो उसको नहीं तो आम नहीं नाम मतलो जशीन भी उसका जो बेटा है उसको भी मारने वाले थे वह पूर आया करके वापिस लगया करके बचा नहीं एक अब दर्मवीर धर्मयोध्धा होगारे माने के लिए तैर नहीं हूं सर अइसा क्रिमिनल को आप किसी धर्मस से जो नहीं नहीं दे सकते और लोग बोल रहे हैं कि अभी नया तो तैयार हो गया है मेरे उपर ये इल्जाम आएगा कि वे आनन्दीके साब को आपने धर्मवीर बनाया जब उन्होंने श्रीदर कॉपकर कमरडर किया तो आपके इस मूझ से बोले कि इसको धर्मवीर मत बोलो धर्मवीर उद्धा मत बोलो इसके लिए मुझा थोड़ा सा प्रॉब्लम है अग ठीक है अभी वो दाउद को जीजिन मारेगा दिन हम दिवाली मानाएंगे फिर उसको धर्मवीर करके कोड से अपने इससे भी जेल से भी छोड़ने के लिए हमेरी हरकत नहीं है कुछ अब मेरे शाल से टार्गेट रख करेगा वो आज दी तो कल ओशान तो नहीं है और दाउद को मारेगा दिखाएगा और दाउद के बिज़े एक विश्चोही ने सरकार के गुर्विल में आना है और समंद अच्छे रखना है और लोगों के दिल मेराना है वो अगर दाउद को मारता है और उसकी गैंग क्रेडिट लेती है कि हमने मारा, तो देश में तो वो खाजर करके फुलन दे भी चुनके आएगा, क्या मालूम, कल वो देश का कुछ मंत्री विद्री बनेगा, हिंदुत्व के मंत्री मंदर में, छोड़ो, ठीक है, धन्यों, ध वो लिए बॉलिवूड में काफी चीज़े होती है, वहाँ पर काफी पैसे लगई तो उसकी वीशेश बात मुझे लगी, कि वो पैसा नहीं मांग रहा है, विष्णौई, वो खात्मा कर रहा है, वो पैसा नहीं मांग रहा है, अभी बज़ेगा नहीं, पैसा तो लगेगी दाउद के नाम पर लोगो कितने कमाएं, दाउद को पता भी नहीं होगा कितने नाम पर पैसे कमाते हैं, हमने देखा हैं, थाना में, पैसे कमाने बहुत जरिया है, अलिबस दर्शत बनाना है पहले, तोरफोर जो पुर्णा में चलती है ना आज कल, गाड़ी फोडो ये समाच से, और बच जाओगे, कभी, नहीं बचेंगा, ऐसे माप तो लगी आजे, कल अगर किसी के उपर भलात्यार हुआ है, और वो बोला मुझे माफ कर तो थोड़े माफ करेंगे, उसको तो फासी लगाना है, सरकार ने, शिंद्रे साब ने तो बोला है, कि जो भी पकड़ करेंगे, उनको फासी देंगे हम, एनिवे, देखते हैं, आगे किस तरह का गैंग तैयार होता है, किस तरह को गैंग को कंट्रॉल किया जाता है, क्या सरकार, वो क्या अब इसको पर ही, इनको मेसेज बिजे, क्या आप उसको धर्मवीर, धर्मवीर ताम आनने को ताया, सिंदे साब ने कहा है, कि बाबा के उपर इतने लोग ने भी पलव अटे किया है, हम सबको फासी दिलाएंगे, और तीन लोगों ने किया, चार लोगों, बड़ा करवाई करेंगे, खर दिखते हैं, मुर सर, और एक बात आगई है, आपने बोला तो मुझे यादा है, ठीवी पर दिखा रहा है, कि महारशल सरकार के जो पुलिस है, उन्होंने केंदर सरकार से रिक्वेस्ट की थी, कि हमको इसको विष्णोई को थिहार जेल से हमारे कभजे में दे दो, ने रभी राजम यहा तो उसका क्या हो, उन्हों कितना आगे करेंगे, बढ़ा दिक्कत हो जाएगी, और एक लुग फूल सपोर करेंगे उसका, इस तरह से चल रहा है सब, एक लिए पूल सपोर करेंगे, उसके लिए रस्टे पा जाएंगे, तब क्या, इसलिए उसको सम्भालना भी होगा, इनक आपकी प्रत्रिया दीजिए इस पर विश्णुई गाइन के उपर और बने रहें बाद साथ देखेंगे और यह सवाल का जवाब लिखेंगे क्या आप उसको धर्मवी धर्मवी उद्ना मानते है लाइन्स विश्णुई को इसका भी जवाब इनके वाट्सेप पर देदीजि ड़ने वाट जाइन जाहें माराश जासेवड़ा